हेलो दोस्तों, Raj Halwai Recipes में आप सभी का स्वागत है। अगर हमारे चैनल पे आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन ऑन कर लीजिए। चलिए हम शुरू करते हैं।
हेलो दोस्तों, Raj Halwai Recipe में आज हम बनाएंगे Lachha Rabdi. तो Lachha Rabdi या खुरचन rabdi इसे कहते हैं। तो यह हम घर में से आसानी से कैसे बना सकते हैं, आज हम आपको बना के दिखाएंगे। आप भी अपने घर में बना सकते हो। तो गैस ऑन करके हमने कढ़ाई गैस पे रखा है, फ्लेम बिल्कुल कम रखा है। उसके बाद में इसमें हम कढ़ाई में ग्रीस कर देंगे, घी से ग्रीस कर देंगे, जिससे दूध चिपकता नहीं है। उसके बाद में हमने ये बुफेलो Milk ऐड किया है, जो हमारा पहले से उबला हुआ दूध है। हम डेढ़ लीटर ऐड करेंगे, दूध हमारा ज़्यादा है, इसमें हम सिर्फ डेढ़ लीटर ऐड करेंगे। डेढ़ लीटर से इस कढ़ाई में हमारा जो rabdi है वो बन जाएगी। Rabdi हमारी जो है अच्छी तरह इसमें बन जाएगी। ज़्यादा बड़ी कढ़ाई हो तो आप ज़्यादा दूध का बना सकते हैं। तो इसको हम दूध को उबाला दे देंगे। दूध हमारा फुल फैट होना चाहिए, जिससे जो है मलाई अच्छी आती है और मलाई से ही खुरचन rabdi बढ़िया बनता है। तो दूध हमारा उबल चुका है, इसको उबलने देंगे मीडियम, मीडियम फ्लेम पे इसको उबलने देंगे। और इससे जो मलाई आती है इसको अच्छी तरह जमने देंगे। अभी तो नहीं मलाई इतना दिखेगी, जब दूध आधा हो जाता है तब हमारी मलाई मोटी आ जाती है। उसके बाद में हम थोड़ा सा इसमें ऐड करेंगे, एक चम्मच इसमें दही ऐड करेंगे। दही हमारे बिल्कुल ताज़े दूध की जमाई हो, एक दिन पहले की जमाई हो, ज़्यादा पुरानी दही इसमें नहीं ऐड करना। ज़्यादा पुरानी दही खट्टी हो जाती है तो ज़्यादा पुरानी दही से ये फट भी सकता है, इसलिए हमने बिल्कुल इसमें ताज़ी दही ऐड करनी है, जिससे इसमें जो है लच्छे बनने शुरू हो जाते हैं। ये साइड में जो है लच्छे बन बन के तो साइड में हम जो मलाई है इसको लगाते रहते हैं। दूध हमारा कम फ्लेम पे उबलता रहता है, बिल्कुल कम फ्लेम नहीं रखना चाहिए, बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे चलना चाहिए। भट्टी हमारी मीडियम फ्लेम पे हो और दूध उबलता हो और साइड में हम मलाई करते रहेंगे। ये कम से कम हमको एक घंटा लग जाएगा, डेढ़ लीटर जो है दूध की rabdi बनाते हैं, Lachha Rabdi. तो इस तरह दूध जो उबलता रहता है, हम मलाई जो आती है इसको साइड पे करते रहते हैं।
इसमें हमने जो है कढ़ाई में ग्रीस कर दिया है घी से, इसलिए जो इसको नीचे हिलाने की कोई ज़रूरत नहीं, ये अच्छी तरह जो है उबलता रहता है और ये नीचे चिपकेगा भी नहीं। इस तरह जो मलाई आती रहती है हम साइड पे करते रहते हैं। इस तरह हम जो है साइड पे करते रहते हैं। जब मलाई एक साइड पे कर देते हैं तो दूसरी मलाई तुरंत आ जाती है। ये मोटी मलाई आती है जब दूध हमारा बिल्कुल कम हो जाता है, इस अवस्था में हो जाता है तो हमारी मोटी मलाई आनी शुरू हो जाती है। तो ये देखिए बिल्कुल ये हमारे मोटी मलाई आना शुरू हो गई है। इस तरह हम साइड पे करते रहते हैं और मोटी मलाई ये आनी शुरू हो जाती है। भट्टी का फ्लेम बिल्कुल हाई नहीं करना, क्योंकि जब हाई करोगे तो साइड जो में हम जो मलाई लगाते हैं साइड में करते हैं वो ब्राउन हो जाएगा, बिल्कुल ब्राउन हो जाएगा। हमने सफ़ेद रंग की rabdi बनानी है तो इसको हम बिल्कुल साइड में करते रहते हैं, फ्लेम बिल्कुल कम ही रखेंगे। मीडियम पे चलने दीजिए तो और बढ़िया है। बिल्कुल मीडियम पे हमारा जो है ये भट्टी का फ्लेम चलता रहता है और हमारे जो है मलाई आती रहती है। दूध को उबलना ज़रूरी है, अगर दूध कम उबलेगा तो मलाई नहीं आएगी। तो इस तरह हम ये देखिए मलाई साइड में लगाते जाते हैं। दूध हमारा आधा हो चुका है, बिल्कुल आधा हो चुका है, आधा से भी कम हो गया है। अब ये हमारी जो है rabdi बिल्कुल ये तैयार है। ये बिल्कुल जो बीच वाला दूध है बिल्कुल गाढ़ा हो चुका है और साइड में तुरंत मलाई आ जाता है। इसको साइड में करते हैं। उसके बाद में अब आप हमारा जो है rabdi बिल्कुल बनने लायक तैयार हो गया है, बिल्कुल गाढ़ी हो चुकी है। इसको हम भट्टी का फ्लेम हम इस इस जगह बंद कर देंगे। उसके बाद में हम जो है इसको साइड से जो है हमारी मलाई लगी है इसको हम दूध में ऐड कर लेते हैं। जो हमारा गाढ़ा दूध बचा हुआ है इसमें हम ये खुरच के हम इसमें ऐड कर देते हैं। दोबारा जिस साइड की जो मलाई इसमें कढ़ाई में लगी हुई है इसको खुरचते रहते हैं और सारा मलाई जो है बीच में आ जाता है। भट्टी का फ्लेम बंद कर देंगे। इस तरह जो है मोटी मलाई जो है साइड में लगी हुई है, बिल्कुल खुरच के हम बीच में कर देते हैं। दूध फुल फैट होता है तभी मलाई बढ़िया आती है। जितनी मलाई बढ़िया आएगी उतनी हमारा जो है Lachha Rabdi बढ़िया बनेगी, अच्छी बनेगी।
तो ये साइड में जितने भी रब हमारे मलाई लगी हुई है, चिपकी हुई है, इसको हम बिल्कुल खुरच के बीच में कर देते हैं। इसीलिए इसको खुरचन rabdi भी कहते हैं, क्योंकि इसको साइड में मलाई लगाना पड़ता है, इसको खुरचन rabdi भी कहते हैं। और ये बहुत टेस्टी होता है, इसमें कोई केमिकल नहीं लगाना है, कोई कोई साइट्रक लगाता है, कोई फटकरी लगाता है, इसको कोई ज़रूरत नहीं, बस एक चम्मच दही लगा दीजिए, आप बिल्कुल बढ़िया से जो है घर में खाने लायक बन जाएगी। तो ये हमारा जो है बिल्कुल rabdi तैयार है, जिसको हमने थोड़ी देर के लिए ठंडा करना है। ये देखिए बिल्कुल ये खुरचन rabdi हमारा तैयार है। अब इसको हम थोड़ी देर ठंडा करेंगे, इसमें हम इलायची पाउडर ऐड करेंगे एक चम्मच। उसके बाद में हम इसमें शुगर ऐड करेंगे। शुगर हमने सिर्फ 60 ग्राम इसमें ऐड किया है, जिससे जो है हमारी rabdi, rabdi बहुत कम मीठी होनी चाहिए, ज़्यादा मीठा rabdi अच्छी नहीं लगती, इसलिए हमने 60 ग्राम जो है इसमें हमने शुगर ऐड किया। उसके बाद में इसको हिलाते हम ठंडा कर लेंगे, या आप फ्रिज में भी इसको निकाल के फ्रिज में भी रख सकते हो, तो ये जल्दी ठंडी हो जाती है। लेकिन हम इसको यहाँ हम एक घंटा तक पड़े रहने देंगे, जब ठंडा हो जाएगा तो हम आपको दिखाते हैं। तो ये हमारा जो है rabdi बिल्कुल कंप्लीट है, इसको हम ठंडा होने देंगे। उसके बाद में ये देखिए हम ठंडा हो चुका है, हम एक एक, एक घंटा हो गया हमको यहाँ पड़े हुए, जो rabdi हमारी यहाँ चूल्हे पे, जो गैस चूल्हे पे पड़ी हुई है, उसके बाद में हम इसको इस, इस शीशे के जार में निकाल देंगे। शीशे की ट्रे है हमारी, इसमें हम निकाल देते हैं rabdi. ये खुरचन rabdi बिल्कुल तैयार है। आप भी इस तरीके से अपने घर में कोई त्यौहार या व्रत में भी खा सकते हो, इसमें कोई केमिकल नहीं लगता है और कोई चीज़ नहीं पड़ता है। बिल्कुल ये व्रत में खाने लायक भी होता है और बहुत टेस्टी बनता है। तो ये हम rabdi बिल्कुल जो है निकाल देंगे जार में। इसका टेस्ट जो है सब rabdi से बढ़िया होता है। एक rabdi प्लेन बनती है, उससे भी इसका टेस्ट बढ़िया होता है। तो ये rabdi हमारी तैयार है। इसमें इस rabdi से आप बिल्कुल rabdi, rabdi आप कौले में डाल के बिल्कुल इससे वैसे भी खा सकते हो। कोई rabdi जो है अमरती के साथ भी खा सकते हो, जलेबी के साथ भी खा सकते हो, कोई rasgulle और गुलाब जामुन के साथ भी इस ये rabdi ऐड करके आप खा सकते हो, बहुत टेस्टी बन जाता है। उसके बाद में हम इसमें थोड़ा सा पिस्ता बादाम से गार्निश करेंगे।
इस तरह हम पिस्ता बादाम से ऊपर पिस्ता बादाम से इस कटे हुए पिस्ता बादाम डाले हैं। उस पर बाद में हमने ये थोड़ा सा केसर ऐड किया है, जो हमारा केसर से थोड़ा सा बढ़िया देखने में लगता है। उसके बाद में है ये हमारी बिल्कुल ये सफ़ेद रंग की Rabdi तैयार है। आप भी अपने घर में बना सकते हो। इस तरह का जो है Rabdi हमारा बनता है, अपने घर में बिल्कुल बना सकते हो आप। और हमारे चैनल पे हर वीडियो आप देख सकते हो, हमारे हलवाई की वीडियो लोड है हर।
तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी वाला बटन ऑन कर लीजिए, ताकि आने वाली हलवाई वाली वीडियो हमारी आपके पास पहुंचती रहे। वीडियो देखने के लिए thank you so much.